नमस्कार, स्वागत हैं आप सभी का ग्यान गंगा चैनल पर हिंदू पंचांग के नुसार अश्वनी, मघा, मूल, अशलेशा, जेश्ठा और एविती ये छे नक्षत्र गंड मूल नक्षत्र कहलाते हैं जब कोई बालक इन में से किसी भी नक्षत्र में जन्म लेता है तब उसकी शांती कराई जाती है बच्चे की जन्म से 27 वे दिन जब उसका जन्म नक्षत्र आता है तब शांती पूजा कराई जाती है अगर किसी कारणवश इस समय गंड मूल नक्षत्र की शांती पूजा ना कराई जा सके तो बच्चे की जर्म दिन के आसपांस ये पूजा करा सकते हैं आज की इस वीडियो में हम जानेंगी कि अक्टूबर 2022 में गंड मूल नक्षत्र की तितियां क्या रहेंगी दिन दिन आंग वा समय क्या रहेंगे तो चलिए शू करते हैं वीडियो को लेकिन वीडियो शू करने से पहले अगर आप में ये चैनल पर नए हैं और अभी तक आप सस्क्राइब नहीं किया है तो आगामी अग्ड मूल नक्षवत्र की तितियों की जानकारी प्राप करने के लिए वीडियो चैनल को सब्छ्राइब कर दीजिये वीडोल लगे तो उसे लाइक शियर करना बलकूर मत भूलिये तो चलिए शूरू करते हैं आज का वीडियो नक्षद रहेगा जेश्ठा. अंथ होगा 3 अक्टूबर 2022 दिन सोवार को सुवै एक बच कर तिरपन मिनट पर. नक्षद रहेगा मूल. इसके पश्याद गंडमोल नक्षद का आरंभ होगा 9 अक्टूबर 2022 दिन रवीवार को सामके चार बच कर 21 मिनट पर. नक्षत रहेगा रेवती, अन्थ होगा 11 अक्टूबर 2022 दिन मंगलवार को शाम के 4 बचगर 17 मिनट पर, नक्षत रहेगा अश्वरनी इसके बाद गंडमूल नक्षत्र का आरम होगा 19 अक्टूबर 2022 दिन बुद्वार को सुबह 8 बचकर 2 मिनट पर नक्षत रहेगा श्लेशा अन्थ होगा 21 अक्टूबर 2022 दिन शुक्रवार को दोपह 12 बचकर 28 मिनट पर नक्षत रहेगा मखा इसके बाद गंड मूल लक्षत्र का आरंभ होगा 28 अक्टूबर 2022 दिन शुक्रवार को सुबै 10 बच का 42 मिनट पर नक्षत रहेगा जेश्ठा अंत होगा 30 अक्टूबर 2022 दिन रवी वार को सुबै 7 बच का 26 मिनट पर नक्षत रहेगा मूल मेरे वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद फर मिलेंगे किसी नए वीडियो के साथ